नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोपहर के एक बज चुके हैं और आप जानते हैं कि study with Gyan Prakash YouTube channel पर दोपहर एक बजे आपके लिए जीएस का एक मॉक टेस्ट आयोजित किया जाता है। ये जो प्रश्न होते हैं यह स्पेशली UPSSSC की परीक्षाओं, पेट 2022 और वीडियो परीक्षा के लिए बनाए गए हैं। लेकिन अगर आप तैयारी कर रहे हैं UPPSC की परीक्षाओं की या फिर SSC CGL की या फिर TGT के लिए, जिसमें खास तौर से आपसे जो चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, जिसमें पहला सब्जेक्ट होता है इतिहास, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, तो उससे संबंधित जो क्वेश्चंस हैं वो भी यहाँ पर होते हैं। तो मिला जुला कर ये जो टेस्ट होता है ये सभी प्रतियोगी जितने भी होते हैं सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट। और आज जो प्रश्नों की संख्या है वो कितनी है, मात्र 25। तो चलिए सबसे पहले एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, जिसका आंसर नीचे कमेंट करके आप लोगों को बता देना है। तो फ्रेंड्स बताइए कि रामसर सूची के अनुसार विश्व में सर्वाधिक आर्द्र भूमि स्थल कहाँ पर स्थित है? भारत, ईरान, यूनाइटेड किंगडम या फिर चीन? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके फटाफट बताना है। अच्छा, आपको बता दें, याद दिला दें कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 2 फरवरी को। तो एक क्वेश्चन तो आपको इस तस्वीर से ही मिल गया। चलिए शुरू करते हैं आज का मॉक टेस्ट। क्वेश्चन नंबर 1 है कि आग का आविष्कार कब हुआ था? पूरा पाषाण काल में। आग अपने आप लग गई होगी, क्योंकि आग तो अक्सर अपने आप ही लगती है। जब हवा चलती है डालियों का घर्षण होता है, कुछ सूखी पत्तियां रही होंगी और आग लग गई होगी। लेकिन पहिए कब बनाए गए? पहिए का आविष्कार कब हुआ था? नौ पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, पूरा पाषाण काल या फिर वैदिक काल? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, नौ पाषाण काल। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस उपनिषद में कृष्ण का उल्लेख देवकी पुत्र और अंगिरस ऋषि होते थे ना, अंगिरस ऋषि, तो अंगिरस के शिष्य के रूप में मिलता है किस उपनिषद में? तो कठोपनिषद, छांदोग्य उपनिषद, श्वेताश्वतर या फिर उपरोक्त कोई नहीं। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, यानी कि छांदोग्य उपनिषद। अच्छा, कठोपनिषद के बारे में भी क्वेश्चन आता है। इसमें नचिकेता और यम का संवाद है। नचिकेता और मृत्यु के देवता यम का संवाद है। इसमें मृत्यु के बाद क्या होता है इस पर नचिकेता सवाल करते हैं और यम उसका आंसर करते हैं। तो कठोपनिषद में ये वर्णन आपको मिलता है। छांदोग्य उपनिषद में पहली बार कृष्ण का उल्लेख मिलता है। फिर अगला क्वेश्चन है कि अशोक के अभिलेख को सबसे पहले 1837 में किसे पढ़ने में सफलता मिली थी? अशोक का जो अभिलेख है आप देख रहे हैं, तो इसको सबसे पहले किसने पढ़ा था? ये हैं जेम्स प्रिंसेप ने। ठीक है, जेम्स प्रिंसेप ने कब पढ़ा था? 1837 में अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। तो सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन बी।
फिर अगला क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक ने गिरिनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील का पुनरुद्धार करवाया था? अब ये जो झील है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूपीपीएससी का यह एक फेवरेट क्वेश्चन है जो कि यूपीपीएससी अक्सर अल्टरनेटिव इसे पूछता रहता है और इसका सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी स्कंदगुप्त। देखिए फ्रेंड्स, जो स्कंदगुप्त है यह गुप्त वंश का आठवां राजा था, ठीक है। और इसने स्कंदगुप्त ने सबसे उल्लेखनीय कार्य जो किया था उसमें तो ये था कि हूणों को पराजित किया था और एक विष्णु स्तंभ भी बनवाया था, विष्णु स्तंभ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा ये गुप्त साम्राज्य के बारे में पूरी वंशावली दे दी गई है, आप देख सकते हैं कि गुप्त साम्राज्य का जो पहला शासक था, संस्थापक, वो श्रीगुप्त था 240 से लेकर 280 ईस्वी में। इसके बाद घटोत्कच, फिर चंद्रगुप्त प्रथम, फिर समुद्रगुप्त, फिर रामगुप्त, फिर आता है चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर आता है कुमारगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त, पुरुगुप्त, फिर कुमारगुप्त द्वितीय, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त, कुमारगुप्त तृतीय, कुमारगुप्त तीन हुए हैं। इसके बाद इसके बाद विष्णुगुप्त, फिर वैन्यगुप्त और फिर भानुगुप्त। भानुगुप्त जो था वो अंतिम था। तो ये गुप्त साम्राज्य की पूरी वंशावली है। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर के संगम वंश का वह प्रतापी राजा जिसने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया था। तो विजयनगर के संगम वंश का वह प्रतापी राजा कौन था? देवराय प्रथम, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। शासनकाल कब से कब तक रहा था? 1406 से लेकर 1422 तक देवराय प्रथम का शासनकाल रहा। विजयनगर साम्राज्य जो था यह 1336 में स्थापित हुआ था और कब तक रहा था? 1485 तक रहा था विजयनगर साम्राज्य। और संगम वंश में कुल 12 शासक हुए थे। संगम वंश के बाद जो शासक यानी कि जो वंश स्थापित हुआ था विजयनगर साम्राज्य पर, वो कौन सा वंश था? साल्व वंश आया और साल्व वंश के बाद तुलु वंश, ठीक है। तो ये वंशावली है विजयनगर साम्राज्य की। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले जो पहले भारतीय थे वो थे ग्रैंड मैन दादा भाई नौरोजी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। दादा भाई नौरोजी ने लिबरल पार्टी, लिबरल पार्टी के उम्मीदवार के रूप में कब लड़ा था इन्होंने चुनाव? अट्ठारह सौ बानवे में British of house, British house of Commons का चुनाव लड़ा था। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? ये फॉरवर्ड ब्लॉक का जो झंडा है अभी हाल ही में इसमें से ये जो इमेज आप देख रहे हैं ना, इस इमेज को हटा दिया गया है, मतलब ये जो इमेज था इसको हटा दिया गया है, तो अब झंडे पर केवल यही एक शेर बचा है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा और स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी, ठीक है, इसको आप याद रखना।
एक मई उन्नीस सौ उनतालीस। फिर अगला क्वेश्चन है कि किस ऑपरेशन के तहत भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी समेत सभी चोटी के नेताओं को गिरफ्तार किया गया था? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हुआ था 9 अगस्त 1942 को, तो सभी जो चोटी के नेता थे सभी को गिरफ्तार किया गया था। इस ऑपरेशन को नाम दिया गया था ऑपरेशन जीरो आवर। तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। और ऑपरेशन पोलो के बारे में जानते हैं आप? ऑपरेशन पोलो बहुत ही चर्चित रहा था। इसके बारे में गूगल करिए और नीचे लिखिए, मैं देखता हूं कि कितने लोग इसका आंसर लिखते हैं। तो ऑपरेशन पोलो के बारे में आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको सर्च करिए और बताइए। और ये तस्वीर आप देख ही रहे हैं, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 की तस्वीर है। फिर अगला क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग ने सर्वप्रथम कहां पर डायरेक्ट एक्शन डे, प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस को मनाया था? तो आप देख रहे हैं कि डायरेक्ट एक्शन डे के तहत ये कार्रवाई कब हुई थी? ये कार्रवाई हुई थी 16 अगस्त को। 16 अगस्त 1946 का दिन था, जब मोहम्मद अली जिन्ना के कहने पर पश्चिम बंगाल में, यानी कि यहाँ पर जो क्वेश्चन बनेगा आपका, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बन जाएगा डायरेक्ट एक्शन डे 16 अगस्त 1946 को कहाँ पर हुआ था? कोलकाता में। तो पश्चिम बंगाल के कोलकाता में लगभग 20,000 हिंदुओं को मार दिया गया था मोहम्मद अली जिन्ना के निर्देश पर कहिए। और यहाँ पर देखिए इस दिन क्या हुआ था कि दोनों ही पक्ष आपस में लड़ने लगे थे because of, क्योंकि जो मुसलमान थे वो थोड़े से डायरेक्ट एक्शन डे के दिन मोहम्मद अली जिन्ना के कहने पर थोड़े से वो घातक हो गए थे। तो हिंदू मुसलमानों में टकराव हुआ, जहाँ पर हिंदू अधिक थे वहाँ पर मुसलमान मारे गए, जहाँ पर मुसलमान अधिक थे वहाँ पर हिंदू मारे गए। पश्चिम बंगाल में ही 20,000 हिंदुओं की हत्या कर दी गई थी। आप तस्वीरें यहाँ पर देख सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? तो ये हैं घनश्याम दास बिरला जी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा हटाए जाने वाले जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम बताइए। तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार पहले बार कितने दिन चली चली थी? तेरह दिन। फिर चली थी तेरह मंथ, ठीक है, उसके बाद पाँच साल। तो अटल बिहारी वाजपेयी का भी, अटल बिहारी वाजपेयी के खिलाफ भी जो अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, एक वोट से सरकार गिर गई थी। और विश्वनाथ प्रताप सिंह भी, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए और बी दोनों करेक्ट है, आंसर बनेगा ऑप्शन डी। अच्छा, अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है? लोकसभा में विपक्षी दलों की तरफ से सरकार के खिलाफ यह प्रस्ताव लाया जाता है। सरकार को लोकसभा में बहुमत साबित करने की चुनौती दी जाती है। और कौन ला सकता है? तो नियम एक सौ अट्ठानवे के तहत कोई भी सदस्य सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव की नोटिस दे सकता है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है कि किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? विधान परिषद में जो विधान परिषद होता है ना, अच्छा आपको पता है कि कितने राज्यों में विधान परिषद है? छह राज्यों में। कौन कौन से राज्य हैं? एक तो यूपी में है, दूसरा बिहार में है, यूपी और बिहार। यहाँ पर देखिए आप, आंध्र प्रदेश में भी है और तेलंगाना में भी है और कर्नाटक में। तो ये कुल मिला के छह राज्य हैं। अच्छा एक राज्य और यहाँ पर यहाँ पर है, ये महाराष्ट्र है, ये है कर्नाटका। तो कर्नाटक और महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और बिहार, ये छह राज्य हैं जहां पर विधान परिषद है। तो विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? इसका आंसर बनेगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए, यानी कि अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताइए कि संसद की सबसे बड़ी समिति कौन सी होती है जिसमें लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं, इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। तो लोकसभा के तीस सदस्यों से जो संसद की सबसे बड़ी समिति बनती है यह एक वित्तीय समिति है और इसको कहा जाता है प्राक्कलन समिति। अच्छा, वित्तीय समितियां मुख्य रूप से तीन होती हैं। एक होती है पीएसी, ठीक है, जिसको कहते हैं लोक लेखा समिति। इसमें कितने इसमें कितने सदस्य होते हैं? बाईस होते हैं। इसमें पंद्रह सदस्य लोकसभा से होते हैं और बाकी जो सात सदस्य होते हैं वो किससे होते हैं? राज्यसभा से होते हैं। प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीस, सभी लोकसभा से होते हैं। सार्वजनिक उपक्रम की समिति होती है, इसमें सदस्य कितने होते हैं? सोलह, ठीक है, दस धन पांच और एक अध्यक्ष, इस प्रकार से। तो दस होते हैं लोकसभा से, पांच होते हैं राज्यसभा से, एक अध्यक्ष होता है। तो इस प्रकार से इसको आप देखेंगे तो यहां पर सही आंसर बनेगा आपका ऑप्शन बी। अच्छा, ये जो संसदीय समितियां होती हैं उसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। जो अस्थायी समितियां हैं उसमें मुख्य रूप से वित्तीय समितियां हैं, जिसके अंतर्गत लोक लेखा समिति है, प्राकलन समिति है और लोक उपक्रम समिति है, ठीक है। इसके बाद विभागीय समितियां होती हैं, जांच समितियां होती हैं, सदन समितियां, अन्वेषण समितियां और सेवा समितियां होती हैं। तो ये अस्थायी समितियां हैं संसदीय समितियों के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, ओजोन संरक्षण संबंधी अंतर्राष्ट्रीय संधि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर है 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में। तो ऑप्शन सी यहां पर बिल्कुल करेक्ट है। ये बिल्कुल याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस प्रतिवर्ष होता है 22 मई को। तो ऑप्शन सी यहां पर बिल्कुल करेक्ट है। फिर देखिए अगला, अच्छा जैव विविधता दिवस के लिए जो थीम है 2022 में, ये भी आपको बता देता हूं, इंपॉर्टेंट है। तो थीम क्या रखी गई थी? देखो फ्रेंड्स, थीम रखी गई थी चलें प्रकृति की ओर, ठीक है, चलें प्रकृति की ओर। अगला क्वेश्चन है, साइबेरियाई सारस भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में प्रजनन करने के लिए आते हैं? तो ये जो सारस होते हैं ये कहाँ पर प्रजनन करते हैं? केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान में। इसकी लोकेशन कहाँ पर है? तो इसकी लोकेशन है राजस्थान में। पहले इसका नाम क्या था? भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य। अब इसका नाम हो गया है केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन ए।
बताइए अगला क्वेश्चन कि भारत ने जी ट्वेंटी समिट 2023 के लिए कितने देशों को गेस्ट कंट्री का दर्जा दिया है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जी ट्वेंटी के लिए जो अगला आयोजन होना है उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? भारत करेगा। और ये आयोजन कब होगा? 2023 में होगा। तो इसमें कितने देशों को भारत गेस्ट कंट्री का दर्जा दे रहा है? तो सही जवाब है नौ देशों को। देखो एक पॉइंट मैं आपको बताता हूं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। जी ट्वेंटी सदस्यों के अलावा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करने वाला जो देश होता है, यानी कि जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी, कुछ अतिथि देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और जी ट्वेंटी बैठकों और शिखर सम्मेलन में आमंत्रित करने की परंपरा रही है। तो नियमित अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में यूएन, यूनाइटेड नेशन, आईएमएफ, विश्व bank, WHO, WTO, ILO, FSB और ओईसीडी को आमंत्रित किया जाता है। इसके अलावा एयू, आडा नेपाल और आसियान के अध्यक्षों को बुलाया जाता है। और भारत द्वारा जो नौ देश आमंत्रित किए गए हैं अतिथि देश, उसमें बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। साथ ही भारत आईएसए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, सीडीआरआई आपदा लचीला बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन और एडीबी को भी अतिथि आयोग के रूप में आमंत्रित करेगा 2023 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस महिला को ब्रिटेन में गृह सचिव का यानी कि गृह मंत्री का पद मिला है? जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि ब्रिटेन में जो नई प्रधानमंत्री बनी है उनका नाम है लिज ट्रस और उन्होंने भारतीय मूल की सुएला ब्रेवरमैन को गृह मंत्री यानी कि गृह सचिव बनाया है। तो ये बहुत ही पावरफुल पद होता है और ये बहुत बड़ी बात है। तो सही जवाब इसका ऑप्शन बी है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने army chief general Manoj Pande ji को अपनी सेना का मानद जनरल बनाया है? तो इसका आंसर बनेगा नेपाल ने। देखो फ्रेंड्स, भारत और नेपाल में 1950 से ही यह परंपरा है कि क्रमशः हम एक दूसरे के जो थल सेना अध्यक्ष होते हैं उन्हें अपनी सेनाओं के मानद अध्यक्ष का दर्जा प्रदान करते हैं। तो ये जो परंपरा है ये 1950 से ही चल रही है। तो अभी हाल ही में नेपाल ने army chief general Manoj Pande को अपनी सेना का मानद जनरल नियुक्त किया है। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर जिसे पीएम ने भारतीय नौसेना को सौंपा है, यह स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है और इसे प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय नौसेना को सौंपा है। इसका नाम है आईएनएस विक्रांत, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश ने 10 बच्चे पैदा करने पर महिलाओं को मदर हीरोइन टाइटल देने का फैसला किया है? देखिए फ्रेंड्स, पूरी दुनिया में सबसे बड़ा देश कौन सा है? सबसे बड़ा देश है रूस, लेकिन वहां पर आबादी कितनी है? मात्र 14 करोड़ और 41 लाख। तो आबादी सबसे अधिक और सॉरी आबादी बहुत कम है, क्षेत्रफल में रूस दुनिया का सबसे बड़ा देश है।
तो यहाँ पर जो अभी हाल ही में यहाँ का जो शासन है उसने कहा है कि जो महिला 10 बच्चे को पैदा करेगी उसे मदर हीरोइन टाइटल दिया जाएगा और कुछ अन्य सुविधाएं भी प्रदान की जाएंगी। तो क्वेश्चन याद रखना इंपॉर्टेंट है। फिर आगे बढ़ते हैं, बताइए कि फुलहर झील कहाँ पर मिलेगी आपको? फुलहर झील मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। तो फ्रेंड्स फुलहर झील ये कहाँ पर मिलेगी आपको? इसको आप गोमत ताल के नाम से भी जानते हैं और गोमत ताल ये गोमती नदी का उद्गम स्थल भी है। और ये कहाँ पर मिलता है आपको? तो ये पीलीभीत यानी कि उत्तर प्रदेश में स्थित है ये। तो ऑप्शन बी करेक्ट है, उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से आपको जो है गोमती नदी का उद्भव होता है और कहाँ से होता है? तो फुलहर झील से। फुलहर झील को गोमत ताल भी कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23, बताइए कि थोसेघर वाटरफॉल कहाँ स्थित है? थोसेघर वाटरफॉल कहाँ मिलेगा आपको? तो ये मिलेगा आपको महाराष्ट्र में, ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 24, भारत में कौन सा आदिवासी समुदाय अधिकतर उदयपुर में सिरोही की अरावली पर्वतमाला में पाया जाता है? हालांकि ये जो आदिवासी समुदाय है ये आज पूरी दुनिया में इनका विस्तार हो चुका है, ठीक है, लेकिन फिर भी मुख्य रूप से ये उदयपुर में सिरोही की अरावली पर्वतमाला में मिलते हैं और ये जाति है भील। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। और ये प्रश्न मंडी परिषद में पूछा भी गया था 2018 की परीक्षा में। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी जनजाति पश्चिम बंगाल की प्रमुख जनजाति है और ज़्यादातर बाकुंडा और पुरुलिया जिलों में पाई जाती है? ये प्रश्न UPSSSC मंडी परिषद परीक्षा से लिया गया है और ये जाति का नाम क्या है? संथाल। देखो फ्रेंड्स, जो संथाल है मूल रूप से ये जो जनजाति है ये झारखंड की जनजाति है, लेकिन इनका जो विस्तार है वो आपको बिहार में भी मिलेगा और वेस्ट बंगाल में भी मिलेगा और कुछ अन्य प्रदेशों में भी मिलेगा। तो क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन सी संथाल। और फ्रेंड, जो लोग कल का जो PRACTICE SET है उसको हल किए हैं उन लोगों से मैं दो प्रश्न आपके सामने रखता हूं। यह एक रिवीजन एमसीक्यू होगा। अगर आपने कल का वीडियो नहीं वॉच किया है तो अभी जाके वॉच कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। उसमें से दो प्रश्न मैं आपके सामने रखता हूं, इसका आंसर नीचे कमेंट करके आप बताइए। पहला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित हैं? तो ये हैं आपके ऑप्शन। और इसके बाद बताइए अगला क्वेश्चन कि पर्यावरण और वन मंत्रालय का गठन कब हुआ था? तो ये दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, ये आपका होमवर्क है, फटाफट इसका आंसर करिए नीचे। और देखो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि रोज दोपहर 1 बजे आपके लिए जीएस का मॉक टेस्ट आयोजित किया जाता है, जो कि खास तौर से आपकी जो भी परीक्षाएं हैं उसके लिए बिल्कुल according to syllabus and pattern तैयार किया जाता है। तो अपने स्कोर को और बेटर करने के लिए ये सेशन जरूर ज्वाइन किया करें और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी किया करें, वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। और अगर आप चाहते हैं कि आपको नियमित रूप से और अधिक संख्या में ये टेस्ट मिलते रहें तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस पर थोड़े से व्यूज़ आप अपनी ओर से भी लाएं। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।